Assalamu alaikum, dear students, my name is Rihan Khrushit and I am your math teacher. Today we will solve some problems from exercise 7.1 of class 9, unit number 17, practical geometry of triangles. Triangles की practical geometry के triangles construct कैसे की जाती हैं, इसमें हम यह डिसक्स करेंगे. Let's start our lecture. Question number 1 है हमारे पास, Constructor Triangle ABC in which? एक Triangle ABC बनाएं जिसमें मेयर AB बरावर हो 3.2 cm, मेयर BC बरावर हो 4.2 cm, और मेयर CA हमारे पास is equal to 5.2 cm. तो इसका solution जो हम करने से पहले इसकी construction को देख लेते हैं. पहले construction होती है हमारे पास की एक Triangle को हमने कैसे बनाना है, उसकी तामीर कैसे करनी है. Draw a line segment, मेयर CA is equal to 5.2 cm. आपके पास कोई पबंदी नहीं है याँ पर के आपने जरूरी है CA जो है, वही line पहले draw करनी है. आप पहले BC भी कर सकते हैं, पहले AB भी कर सकते हैं. आप line कैसे draw करनी हैं? सबसे पहले आपने एक Scale लेना है, और साथ में एक Pencil लेके. इस पर आपने 0 से लेकर 5.2 तक की एक line draw करनी हैं. जैसे मैं ये draw करके आपको दिखा रहा हूं. 0 से मैं start करूंगा और 5.2 तक की line मैं draw करूंगा. इस line का नाम है हमारी CA या AC आप कुछ भी A इस तरफ लिख सकते हैं. इस तरफ जहां आप चाहिए, वहाँ पर आप लिख सकते हैं. और इसकी साथ में आपने length भी लिख देनी है 5.2 cm. अब इसके बाद आपने क्या करना है? जो हमारे पास A पॉइंट है, उसको हमने center मानते हुए, जो हमारे पास compass है, उसको हमने 3.2 cm ओपन करके एक arc लगानी है. सबसे पहले हम scale के साथ मेर करके, जो compass है 3.2 cm की open करेंगे, 0 से start होगी, 0 से, 0 से start करेंगे और 3.2, बिलकुल exact खोली है, आपने थोड़ा बहुत हो जाता है, कोई मसला नहीं इसमें, लेकिन आपने कुशिश करनी है, यह exact रहे, तो यह देख सकते हैं, आप मैंने 0 से start की है, और 3.2 तक जा रहे है, 0 से start करेंगे 3.2 तक, उसके बार आपने क्या करना है, बी पॉइंट के उपर, A पॉइंट के उपर, बरकार को रखकर, एक बड़ी सी, थोड़ी बड़ी कर्व लगा ले नहीं है, तक हमें point of intersection में, कोई भी मुश्किल पेश ना आए, A के उपर रखक यह आपने C पे करना है, कैसे, which center C and radius equals to 4.2 cm, अब आपने, जो compass है, वो 4.2 cm के open लिए, तो 4.2 cm, 4.2 यहाँ पर है, 4.2 से लेकर, 0 तक, मैं इस compass को open करके, C point पे compass को रखूंगा, और एक arc प्रा करूंगा, अब यह arc, जो दो arcs हमने draw की हैंगे, जिस point पे intersect करेंगे, उसका ना और उस last part हमारे पास यह है, कि हम जो B होगा, उसको C से join B to C and B to A, और जो B है, फिर हम उसको C के साथ join कर देंगे, एक scale की मदद से, और इसी तरह B को हम A के साथ join कर देंगे, तो यह हमारी required triangle बन जाएगी, जिसमें हम इनकी length से, जो है, BC की length हमारे पास क्या थी, BC 4.2, यहां लिख देंगे 4.2 cm, और इसी तरह AB की length हमारे पास 3.2 cm, तो यहां पर लिख देंगे 3.2 cm, शुक्रीए.